Hello friends, welcome to my channel. आज हम शोल्डर को अटैच करना सीखेंगे। ये हमारे बैक पल्ला है, इसमें हमने पट्टी को सिल लिया है पहले से। बस हमने इसको फोल्ड कर कर तुरपाई नहीं की है। तुरपाई करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले हम अपना शोल्डर अटैच कर लेंगे, उसके बाद हम तुरपाई करेंगे। ये हमारा आगे का पल्ला है, इसमें हमने नग बना लिया है पहले से। अब पीछे के पल्ले पर हम अपना आगे वाला पल्ला रख देंगे इस तरह से। पट्टी को आप बाहरी की तरफ रखें और आपको इस तरह से रखना है, पूरा बराबर से आप मिला लें दोनों तरफ। अब जो हमारी पीछे की पट्टी रहती है उसको हम पलट कर अपने आगे के गले के ऊपर पलट देंगे। अब हम यहाँ से इस पर सिलाई लगा लेंगे पक्का करते हुए दोनों साइड में। यहाँ पर भी आप पक्का कर दें। शोल्डर की आप डबल सिलाई ज़रूर लगाएं। और यहाँ पर फिनिशिंग के लिए मैं ऊपर भी सिलाई लगा देती हूँ, आप चाहें तो वो भी लगा सकते हैं, आप चाहें तो ओवरलॉक भी कर सकते हैं। देखिए ऊपर की सिलाई लगाकर मैंने धागे को काट दिया है। इस तरह से हमारी पट्टी पलट जाएगी और हमारा शोल्डर बहुत अच्छी तरह से अटैच हो जाएगा। देखिए सामने से कुछ भी नहीं दिख रहा है, सारी पट्टियाँ पीछे की तरफ पलट गई हैं। इसी तरह से दूसरे साइड का भी आपको अटैच कर लेना होता है। दोनों साइड आप अच्छे से पक्का करें और फिर आप उनको अटैच करें। शोल्डर को आप किसी भी तरह से अटैच कर सकते हैं, लेकिन ये जो तरीका होता है ये सबसे अच्छा तरीका होता है। इसी तरह से आप अटैच करें। ऊपर की सिलाई भी आप ज़रूर लगाएं। देखिए हमारा नेक पूरा सिल चुका है और हमारी दोनों पट्टे फिनिशिंग से लग गई है। इसी तरह से आपको लगा लेना है। उसके बाद आप तुरपाई कर सकते हैं या फिर आप सिलाई करना चाहें तो आप सिलाई भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you for watching.